हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। मॉर्निंग का रूटीन, मेरा सुबह का नाश्ता हो चुका था। ये ऑफिस ऑफिस मतलब यूनिवर्सिटी जा चुके थे और यहाँ पर मेरा बस क्लीनिंग रहती थी और सारे जितने भी कबट हैं इनको बस मैं क्लीन कर ही रही थी। दो तीन दिन हो गए, अनवी बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रही है, उठते सारी रोना स्टार्ट कर देती है। पता नहीं क्या है इसको, क्या हो रखा है। और यहाँ मैंने इसके लिए टीवी लगा दिया था और आज तो अनवी ने बहुत ही ज़्यादा हद कर दी थी कि गोदी लो मुझे। गोद में ले रही थी तो चुप हो रही थी, जैसे ही नीचे इसको उतार रही थी उसी के साथ ही स्टार्ट कर रही थी रह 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 रह। मेरा तो दिमाग इतना ख़राब कर रखा था आज इसने। मॉर्निंग का काम मेरा हो चुका था, जो भी झाड़ू पोछा और मेरा नाश्ता वगैरह, और सुरेन के लिए बनाना था बस मुझको, और बच्चों को नहलाना रहता था। और मैं आ गई थी किचन में। अन्वी आप देख सकते हो अभी भी गोदी में ही चढ़ी हुई है, अभी देखना ये कैसा मुंह कैसे इसने लटका के रख रखा है। और मुझे बनाना था अभी सुरेन के लिए नाश्ता। नाश्ता तो दूध गर्म करना था और अन्वी को पिला रही थी। अन्वी कभी पीती है कभी नहीं, पता नहीं क्या बच्चे की मूड की बात है, पी भी लेती है नहीं भी पीती है। आज अन्वी ने दूध नहीं पिया, मना कर रही थी। मैं सोच रही थी कि इसको बनाना दे के देख लेती हूँ, अगर खाएगी तो ठीक है, बच्चे के पेट में कुछ ना ना से कुछ तो जाएगा। तो इसने इसके लिए भी मना कर दिया, पर रह रह कर ही रही थी, चुप हो नहीं रही थी। और बनाना भी इसने नीचे फेंक दिया, मना कर दिया कि मैं यहाँ सुरेन के लिए स्कूल में ले जाने के लिए लंच में मैंने नॉर्मली दो आलू कट करके और टमाटर प्याज काट के उनको ही छोंक दिया था। और मेरी बनानी रहती थी बस सुरेन के लिए दो पराठे। दो तो नहीं लेके जाता, एक ही लेके जाता है, एक एक्स्ट्रा बना देती हूँ। कई बार अन्वी का मूड कर जाता है और उसमें से भी हाफ ही पराठा खाती है, हाफ जो बच जाता है वो मैं खा लेती हूँ। और पराठे के लिए मैंने यहाँ पे देसी घी का यूज़ किया। पहले भी मैंने आपको वीडियो में बताया है कि मैं जो मेरी मलाई इकट्ठी होती है उसी का घी निकालती हूँ, बाहर से मैंने ख़रीदा नहीं है शादी के बाद अब तक। और यहाँ पर मैंने सुरेन का लंच भी तैयार कर दिया था और दोनों बच्चों को तो नहला ही दिया था। सबसे पहले मैं इन्हीं को नहलाती हूँ और उसके बाद मैं नहा धो के आ गई थी, मुझे करनी थी पूजा। पूजा करके आई तो दोनों बच्चे खेल रहे थे अपने टेंट के अंदर। और मुझे कल मैंने धोया था सर और तेल नहीं लगाया था, सोच रही थी कि तेल लगा लूँगी, सुरेन चला जाएगा स्कूल में, उसके बाद मैं कोम कर लूँगी, तब तक तेल भी क्या है कि पूरे बालों में अच्छे से लग जाएगा। सुरेन स्कूल जा चुका था, मुझे करनी थी अब कोम। बाल इतने लंबे सर्दियों में तो सोच रही हूँ कि कटवा दूँ क्योंकि संभलते नहीं हैं, और पर लंबे बाल है कटवाने का भी मन नहीं करता, दो मन करते हैं कभी कटवा लूँ या नहीं कटवा लूँ। तो फिर आज का मेरा मेन टारगेट था मलाई का घी निकालना, क्योंकि ना आप वीडियो में देखना कि कितने अलग-अलग कटोरे हैं जो उनके अंदर मैंने मलाई निकाल रखी है। और ये तीन या चार, एक तो जग था और तीन चार ये छोटे-छोटे कटोरे थे, इन्होंने पूरे फ्रिज का स्पेस ही घेर रखा था और सामान रखने की भी जगह नहीं थी। मैं कहा आज तो इनका निका, घी निकालना ही पड़ेगा मलाई का।
रात मैंने सब्जियां धो के सारी की सारी सिंक में ही रख दी थी। मैं कहा तब तक ना ये सारी की सारी सूख जाएगी, ड्राई हो जाएगी, फिर मॉर्निंग में इनको रख दूँगी फ्रिज में। और मैंने सारी की सारी सब्जी।
आज का व्लॉग आपको मेरा कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताना, लाइक एंड शेयर करना और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। तब तक के लिए बाय बाय, मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में।